कि नमस्कार दोस्तों किर्केट भी सचीन बोरा हैं फिर से एक बार आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा प्रोटीन सलाइट जो कि एक स्पोर्ट्समेन के लिए चाहिए किसी भी तरह का ओ स्पोर्ट्स हो किर्केट और अनी अदर्स गेम कोई भी गेम हो उसके लिए यह प्रोटीन सलाइट कितना इंपोर्टेंड है आप जैसे कि जानते हैं कि ग्राउंड्स में जाने के बाद एक प्लेयर कितनी एनरजी अपनी वेस्ट करता है मतब कितनी एनरजी को लॉस्ट करता है उसकी रिकबरी के लिए हमको बहुत सारी पावरफुल इनगरेडियन्स की जरूरत होती है जो ताकत जो सोर्सेज होती है हमारी कैलरी लॉस्ट होती है बहुत जो है हमारा जो सरीर है काफी ठक जाता है तो उस ठकान को उस ताकत को वापस लाने के लिए हमको बहुत सारे चीजों की जरूरत पड़ती है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि जो जरूरी चीज है जो कि हर ब्यक्ति को नॉर्मल आप नॉर्मली भी आप इसको ले सकते हैं अगर आप स्पोर्ट्समेन है तो आपके लिए बहुत ही जरूरी बन जाता है प्रोटीन का लेना क्योंकि एक ग्राउंड के अंदर बहुत ही एनर्जी हमारी लॉस्ट होती है एक प् मैसी जिन से प्रोटीन मिलता है बट भेजिटेरियन के लिए बहुत ही जरूरी है जो मैं आपको पूरा मेथट इसमें बताऊंगा कैसे आपने इसको बनाना है वह गौर से देखिए और एक चीज़ का ध्यान जरूर रखना इस सालेट को आप बारिक से चबा के खाना और उ इसको खिला सकते हैं बहुत टेस्टी होता खाने में स्टार्टिंग में बच्चे जरूर नखरे करते लेकिन अगर वह नखरे करते हैं तो उनको थोड़ासा एक इस्पून या दो इस्पून एक दिन में खिला ये बस एक इस्पून से शुरुआत करिए धीरे दिरे उसको इसका हैविट हो जाएगा तो खाने लग गया और बहुत जरूरिया आपने खिलाना ही पड़ेगा इसको अगर बच्चे को आप स्पोर्ट्स में डाले हैं तो बहुत ही इंपोर्टेंट आपको एक प्रोटिन सलड है तो दोस्तो मैं आपको बताता हूँ को इसको कैसे बनाना है और कैसे इसका इस्तेमाल करना है एक बाउल साबुद मूंगी दार और एक बाउल चनाद साप करके धोके साम को आपने फिका के रख देना है उसके बाद जब सुबह होती है इसको पूरा आप सफाई करके दुबारा से इसको आपने रख देना है अब उसके बाद इसमें हमने स्प्राउट्स निकालने हैं जिसको अंकुर बोलते हैं अंकुर हमने कैसे बनाने हैं वो मैं आपको बताऊंगा हमने इसको दो कपड़ों में कोई भी साप सुत्रा कपड़ा उसमें रख देना है दोनों को अलग रखो या एक साथ भी रख सकते हो और उसके बाद उस कपड़े को गीला करना गीला करके लटका देना है कहीं पे और बिज बिज मा उसमें आपने पानी के छीटे मारते रहने ताकि वो गीला रहे दूसरे दिन आपको इस तरह से अंकूर दूसरी दिन बिल्कुल इस तरह से बहुत ही सुन्दर अंकूर ये स्प्राउट्स निकल जाएंगे जो कि इस आपको नॉर्मली भी आपको चैने में और मूंग दाल में प्रोटीन मिलेगा और जाते अंको निकल जाते हैं तो इसकी ताकत दुगनी हो जाती है अब देखिए यह आपने है कैसे सुन्दर स्प्रौॉट्स निकले हैं उसके पाद आपने भी लेना थोड़ा सा उसके बाद थोड़ा सा फिनएट लेना थोड़ा सा प्याज कठा कटेवे टमाट रहा होसा के धनिया भी आप इसमें ड़सकते हरीमीस डाल सकते इसको चटपटब बनाने के लिए बहुत ही सुन्दर और बढ़िया बनता उसके बाद आप इसको एक बावल में सभी को मिक्स कर दीजिए और ये पनीर मिला दीजिए उसके बाद कटा हुआ प्याज और कटा हुआ टमाटर आप इसमें मिला दीजिए इसमें थोड़ा सा ब्लेक सॉल्ट जो की आपके टेस्ट के मताबिक जितना भी आप यूज़ कर सकते एक पीनट है उसके बाद इसमें काला नमक या नॉर्मल नमक भी आप मिला सकते हैं थोड़ा सा काला नमक इसमें मिला दीजिए और मेरे पास नीबू अवैलेबल अभी नहीं है और नीबू इसके स्वाद को और भी तेस्टी बना देता है बहुत ही बड़िया स्वाद नीबू डालने से आता है और इन सभी को मिक्स कर दीजिए जितना भी है बहुत ही बड़िया मिक्स करके एक सालेट के रूप में आप सुबह आप जो ब्रेकफास करते हैं आप ब्रेकफास को मत करिए आप इसी को ही अपना ब्रेकफास बनाए बहुत ही आपको बड़िया प्रोटीन इसे मिलेगा अपने बच्चों को खिलाए और खुद खाए एक sportsman जो भी है उसके लिए बहुत ही जरूरी है जैसे कि मैंने बताया था बस इतना ही इस मैं इसको मिलाने के बाद आप इसको serve कर सकते हैं बहुत protein यूपत है जो कि आपको बहुत ही benefit करेगा क्यान रहे कि जब भी आप इसको खाओगे इसको अच्छी तरह जबा जबा के खाना है और उतना ही खाना है जितना आप इसको पचा सको क्योंकि अगर आप आपका पचा नहीं तो इसका कोई benefit नहीं देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है और इसको आप बढ़िया तरीके से यूज कर सकते हैं